हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका gulshan Maths Study में। दोस्तों मैं बस इतना ही कहूंगा कि आज की क्लास मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आज की क्लास में matrix यानी aavyuh के बेसिक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे और इसे सीखना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि अगर आप इसे अच्छे से समझ लेते हो, अच्छे से सीख लेते हो, तो आपके अंदर इतना कैपेबिलिटी आ जाते हैं कि आप खुद से matrix के ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कवर करने के लिए एलिजिबल हो जाते हो। तो बने रहे वीडियो पर एंड तक। बट आगे बढ़ने से पहले अपना भाई का नाम जान लीजिए। मोस्ट वेलकम दोस्तों, मैं gulshan sharma aapke apne ही bihar bhagalpur से, और आप देख रहे हैं gulshan Maths Study। चैनल पे नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ आपको मैथमेटिक्स रिलेटेड वीडियोज मिलता है और मिलता रहेगा।
तो पिछले क्लास में हम लोग पढ़ाई किए थे, क्या पढ़ाई किए थे? matrix यानी aavyuh क्या है, ठीक है, उसका डेफिनेशन पढ़ाई किए थे। एंड एक कोई matrix लिए थे, ठीक, कोई matrix ले लिए, इसमें रो मतलब, रो मतलब समझ रहे हो, रो मतलब क्या, पंक्ति, ठीक है, रो मतलब पंक्ति, और कॉलम मतलब स्तंभ, ठीक है, कॉलम मतलब क्या, कॉलम मतलब स्तंभ, ठीक। तो पिछले क्लास में हम लोग कोई matrix लिए थे, उसमें यहाँ पे कोई नंबर ले लिए थे, जैसे सपोज यहाँ पे वन टू थ्री और यहाँ पे क्या टू फाइव टू, कुछ भी अपने मन से नंबर लिए थे। और इसमें रो कितना है, पंक्ति कितना है, ये हम पिछले क्लास में आपको बताएं। अगर आप नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज जैसे यहाँ पे बताओ रो कितना है, देखते हैं आप जानते हैं कि नहीं, ठीक है। तो रो कितना है, तो यहाँ पे रो को हम आर से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो रो यहाँ पे ये हमारा फर्स्ट रो हुआ, तो यहाँ पे वन लिख दिए क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट रो है। ये हमारा कितना, ये सेकेंड रो हुआ इतना, ठीक है, आर टू से डिनोट किया। और ये जो होता है ये हमारा कॉलम होता है, ठीक। तो कॉलम कितना, एक कॉलम, और यहाँ पे ऐसे ऐसे दो कॉलम, ठीक है, और ये कितना, ये तीन कॉलम। तो यहाँ पे रो कितना है, रो की संख्या कितना है, दो है टोटल, एक दो। और यहाँ पे कॉलम कितना है, कॉलम कितना है, तीन है। तो ये सब हम प्रीवियस क्लास में यानी पिछले क्लास में बताए थे। डियर स्टूडेंट, अगर आप नहीं देखे हैं वीडियो तो देख लेंगे, ठीक है, तभी आपको आज की क्लास समझ आएंगे। और वीडियो पर एंड तक बने रहें तो अच्छे से समझ आएंगे, क्योंकि आज की क्लास ना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आज की क्लास मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज की क्लास में हम लोग matrix के प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, ठीक है। matrix के प्रॉपर्टीज पर डिस्कस करेंगे, यानी aavyuh कितने प्रकार के होते हैं, types of matrix, ठीक है। और आज की क्लास अगर हम समझ लेते हैं ना, यानी matrix, टाइप ऑफ matrix, aavyuh कितने प्रकार के होते हैं, उसी से सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप खुद बना लेंगे, ठीक है ना। सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों आप खुद से सॉल्व करने लगेंगे, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना, बस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए, ठीक है। और अपने कॉपी निकाल लीजिए, नोटबुक, उसमें नोट करते जाइएगा। चलिए लुक हेयर, Types of matrix, ठीक है। मैट्रिक्स के इतना प्रॉपर्टीज हैं, इतना प्रकार के हैं। अगर हम इसको सीख लेते हैं तो यहीं से ऑब्जेक्टिव आएंगे और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। अगर आप इसको अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है, जो कि हम समझाएंगे आपको, अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं तो आप खुद से ऑब्जेक्टिव ऑप्शन चूज करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट जो है वो रो मैट्रिक्स है, ठीक है। अब रो मैट्रिक्स क्या है, कैसे डिफाइंड होते हैं, क्या इसका डेफिनेशन है, इसका वर्किंग क्या है, ये सब सब बताएंगे आपको, ठीक है। तो पहले हम देख लेते हैं कितने प्रकार के होते हैं। तो रो मैट्रिक्स जिसको हिंदी में कहते हैं पंक्ति आव्यूह, ठीक है, इसके कॉपी कीजिए अपने नोटबुक में, इसको नोट कीजिए। दूसरा है कॉलम मैट्रिक्स, ठीक है, जिसको हिंदी में कहते हैं स्तंभ आव्यूह। तीसरा है स्क्वायर मैट्रिक्स, हिंदी में कहते हैं वर्ग आव्यूह, ठीक है। उसके बाद है डायगोनल मैट्रिक्स, जानते हो विकर्ण आव्यूह। फिर स्केलर मैट्रिक्स और अदिश आव्यूह, ठीक है। यहाँ पे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स यानी आयताकार मैट्रिक्स, ठीक है, आयताकार आव्यूह। फिर है यूनिट मैट्रिक्स, एकांक आव्यूह कहो या इकाई आव्यूह कहो, ठीक है। और इसको हम यूनिट मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी कहते हैं, ठीक है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी कहते हैं। और लास्ट जो है वो क्या है, जीरो मैट्रिक्स यानी शून्य आव्यूह, ठीक है। तो आप यहाँ तक नोट कीजिए, यहाँ से आप यहाँ से नोट कीजिए। तो अब हम बारी बारी से एक एक को देखते जाते हैं, एक एक को समझते जाते हैं, क्योंकि ज़्यादा नहीं है, बस इतना ही है। मैट्रिक्स में आपको इतना ही पढ़ना है। अगर आप इतना पढ़ाई कर लेते हो तो मैट्रिक्स यानी आव्यूह चैप्टर कंप्लीट हो गया, ठीक है। यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेंगे आपका। तो पहले हम समझ लेते हैं रो मैट्रिक्स क्या है, यानी पंक्ति आव्यूह क्या है, इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। उसके बाद कॉलम को समझेंगे, फिर स्क्वायर को समझेंगे, इस प्रकार से सभी को समझते जाएंगे। चलिए डियर स्टूडेंट, देखिए फर्स्ट नंबर रो मैट्रिक्स यानी पंक्ति आव्यूह, ये क्या है, इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। तो आप अपने कॉपी में इसका डेफिनेशन लिखिए कि जिस मैट्रिक्स में यानी जिस आव्यूह में सिर्फ एक रो हो, सिर्फ एक रो हो यानी एक पंक्ति हो या एक ही पंक्ति हो, उसे रो मैट्रिक्स कहते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे डेफिनेशन लिख लेते हैं क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो है लिखने में प्रॉब्लम ना हो किसी को। देखिए यहाँ पे जिस, जिस मैट्रिक्स में M A T R I X या आव्यूह, जिस मैट्रिक्स में क्या हो, सिर्फ, फिर समझाएंगे आपको, देखिएगा बहुत ही इजी है समझना, ठीक है। सिर्फ एक, एक रो हो, बस एक रो हो, उसे, उसे रो मैट्रिक्स कहते हैं, ठीक है।
क्या समझें कि जिस matrix में सिर्फ एक रो हो उसे रो matrix कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे एग्जाम्पल दीजिए, आप खुद बता सकते हैं। जैसे सपोज हम कोई matrix ले लेते हैं, ठीक है, कोई matrix ले लिया, कोई matrix ले लिया, तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि कोई matrix में कोई matrix ले लिया, आप ऐसे भी ले सकते हो, चलो हम ऐसे ले लिए, ठीक है, कोई matrix ले लिया, सिर्फ सिर्फ मतलब समझ रहे हो, मतलब केवल, ठीक है, सिर्फ एक रो हो, ठीक, एक रो हो, उससे ज़्यादा नहीं हो। कॉलम कितने भी हो, कॉलम यहाँ डिफाइन नहीं, कॉलम कितने भी हो, मतलब कॉलम बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है, एन तक, लेकिन रो कितना होना चाहिए, एक के रो होना चाहिए, एक रो हो उसे रो matrix कहते हैं। जैसे यहाँ पे वन ले लिया, यहाँ पे टू ले लिया, यहाँ पे थ्री, तो इसमें देखिए रो कितना है, रो जो होते हैं, रो हमारा यही तो होते हैं ना। जैसे यहाँ पर कोई नंबर ले लेते हैं, यहाँ पे one two three four five six और यहाँ पे सेवन एट नाइन, तो यहाँ पर जो रो होते हैं तो यही वाला रो होते हैं ना, यही सब रो होते हैं ना। तो यहाँ पे एक रो, दो रो, तीन रो हैं, कॉलम ये वाला होते हैं, ठीक है, ये वाला होते हैं ये कॉलम। लेकिन यहाँ पर बात किया जाए रो की, तो रो तो हमारा एक गो है ना, देखिए यहाँ पे एक ही गो है ना, यही है रो। तो यहाँ पे रो कितना है, रो हमारा एक है, तो यहाँ पे आर वन सूचित कर लिया, तो यही है इसका एग्जाम्पल क्या है, यही है एग्जाम्पल, ठीक है, हम ये समझ लिए। और कॉलम की बात किया जाए यहाँ पे, कॉलम की बात किया यहाँ पे, तो ये एक कॉलम, फिर ये एक कॉलम, ये एक कॉलम, तो टोटल कॉलम कितना हुआ, टोटल कॉलम यहाँ पे कितना, तीन हो गया, कॉलम तीन हो गया, रो कितना हुआ वन। तो जिस matrix में रो कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए, उसे रो matrix कहते हैं। मतलब कि रो matrix में सिर्फ सिर्फ एक ही रो होते हैं, ठीक है, रो matrix में सिर्फ एक ही रो होते हैं और कॉलम बहुत सारे हो सकते हैं। देखिए इसमें कॉलम कितना हो गया, कॉलम इसमें तीन हो गया। कोई जरूरी नहीं है कि इसमें कॉलम तीन ही हो, ठीक है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि कॉलम तीन हो, बहुत सारे कॉलम हो सकते हैं। जैसे जैसे देखिए यहाँ पे कोई और एग्जाम्पल लीजिए, बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। वन ले लिया, जीरो ले लिया, टू ले लिया, थ्री फाइव। तो इसमें रो की बात किया जाए तो रो कितना है, रो हमारा वन है ना, रो तो वन है, ठीक है, रो कितना है, रो हमारा वन है। लेकिन कॉलम देखिए, एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम और यहाँ पे चार, यहाँ पे पाँच, तो यहाँ पे कितना पाँच कॉलम हो गया। तो कॉलम बहुत सारे हो सकते हैं, एन तक हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे रो कितना हुआ, रो एक होना चाहिए सभी matrix में। ये आप यूं कहो कि जिस matrix में, जिस आव्यूह में रो की संख्या एक हो उसे रो matrix कहते हैं। डेफिनेशन कितना ईजी है, याद भी हो गया होगा। नेक्स्ट अगर हम लेते हैं एग्जाम्पल, देखिएगा हम एग्जाम्पल लिए जीरो वन, अपने मन से कोई भी संख्या रख सकते हैं, ठीक है, तीन डॉट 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 कहाँ तक, एन तक ले लिया, ठीक है। तो इसमें रो कितना है, रो तो हमारा वन है ना, इसमें रो कितना है, एक ही बार रो है, इसी को रो कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक दो तीन चार ये सब रो हुआ, ये कॉलम हुआ, तो ये हमारा रो कितना वन है। लेकिन कॉलम की बात करें तो एक कॉलम ये हो गया, दो कॉलम ये हो गया, तीन कॉलम ये हो गया, ये ये हाँ तीन, ये फोर कॉलम और डॉट डॉट ये एन तक, ठीक है। कॉलम से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। कॉलम की संख्या एन तक हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पे हम रो मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो रो मैट्रिक्स में सिर्फ एक ही रो होंगे, ठीक है। तो जिस मैट्रिक्स में रो की संख्या एक हो, जिस मैट्रिक्स में रो की संख्या एक हो उसे रो मैट्रिक्स कहते हैं या पंक्ति aavyuh कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे मैट्रिक्स सपोज अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स है, यहाँ पे फाइव रहे, टेन रहे, बीस रहे, मतलब ऐसे मैट्रिक्स अगर आपके कहीं भी दिखे तो ऐसे मैट्रिक्स को क्या कहेंगे, रो मैट्रिक्स कहेंगे, यानी पंक्ति aavyuh कहेंगे, ठीक है। सपोज आपकी परीक्षा में, आपके एग्जाम में आ जाए, आपके एग्जाम में आ जाए यहाँ पे वन थ्री फाइव रहे ऐसे, तो यहाँ पे कौन, कौन यहाँ पे कौन से मैट्रिक्स, मैट्रिक्स हैं, ठीक है। ऑप्शन में रहेंगे, ऑप्शन ए में रहेंगे आपके पास रो मैट्रिक्स, और यहाँ पे दो में रहेंगे कॉलम, कॉलम मैट्रिक्स, ठीक है, और तीन में रहेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स। यहाँ पे हिंदी समझ रहे हो, हिंदी किसका हो गया, पंक्ति aavyuh, स्तंभ aavyuh, वर्ग aavyuh, ठीक है। तो इंग्लिश हिंदी दोनों जरूरी है आपको। यहाँ पे नन मतलब इनमें से कोई नहीं। तो बताओ ऐसे मैट्रिक्स को हम देखते ही क्या बोलेंगे, रो मैट्रिक्स है, क्योंकि रो की संख्या कितना है यहाँ पे, रो की संख्या एक ही है, तो, तो ऑप्शन नंबर एक हो गया, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको रो मैट्रिक्स अच्छे से समझ आ गए होंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं आपसे कि आपको रो मैट्रिक्स अच्छे से समझ आ गए होंगे, ठीक है। आप डेफिनेशन फिर से देख सकते हो कि जिस मैट्रिक्स में, जिस मैट्रिक्स में, जिस मैट्रिक्स में रो की संख्या कितना हो, एक हो, जैसे यहाँ पे जीरो वन जीरो टू ले लिया, ठीक है, बस यही हो गया। ये क्या हो गया हमारा, ये रो मैट्रिक्स हो गया, क्योंकि इसमें रो की संख्या कितना है, आर वन मतलब एक है। तो जिस मैट्रिक्स में रो की संख्या एक हो उसे रो मैट्रिक्स कहते हैं, पंक्ति aavyuh कहते हैं। अब आइए देख ले, और हाँ अब इससे जितने भी ऑब्जेक्टिव आएंगे आप खुद से बना लेंगे और आप समझ भी जाएंगे कि रो मैट्रिक्स किसे कहते हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछते कि रो मैट्रिक्स का एक एग्जाम्पल दीजिए तो आप एग्जाम्पल दे देंगे जीरो वन टू, ये कोमा नहीं होगा यहाँ पे, कोई कुछ भी कोई भी संख्या हो सकता है और रिपीट भी संख्या हो सकता है, जैसे यहाँ पे टू हुआ तो यहाँ भी टू हो सकता है, ठीक है, अपने मन से। तो यही हुआ हमारा क्या, रो मैट्रिक्स। अब आइए कॉलम मैट्रिक्स को देख लेते हैं। चलिए डियर स्टूडेंट लुक हेयर, तो दूसरा टॉपिक क्या है, कॉलम मैट्रिक्स, ठीक है, स्तंभ aavyuh, ठीक। तो प्रीवियस क्लास में मतलब हम फर्स्ट में, फर्स्ट में क्या पढ़े, रो मैट्रिक्स पढ़े थे। क्या पढ़े थे, रो मैट्रिक्स, ठीक है, रो मैट्रिक्स। तो रो मैट्रिक्स का आप एग्जाम्पल दीजिए, अभी अभी बताया हमने ये वाला रो मैट्रिक्स, जैसे यहाँ पे वन फाइव सिक्स, तो ये हमारा रो मैट्रिक्स था, मतलब जिस जिस मैट्रिक्स में, जिस आव्यूह में रो की संख्या वन हो उसे रो मैट्रिक्स कहते हैं। और इसमें क्या है, इसका डेफिनेशन क्या है, बस इसका जस्ट अपोजिट है। इसमें रो की संख्या वन होता था क्योंकि यहाँ पे रो मैट्रिक्स है तो रो की संख्या वन, यहाँ पे कॉलम मैट्रिक्स है तो कॉलम की संख्या वन होगा। यहाँ पे लिखिए डेफिनेशन अपने कॉपी में, जिस मैट्रिक्स में या जिस आव्यूह में, जिस M A T R I X, जिस मैट्रिक्स में कॉलम, यहाँ पे C O L U M N, column की संख्या या कॉलम, हाँ कैसो भी लिखो ना डेफिनेशन, कॉलम की संख्या एक हो उसे, उसे कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। ठीक है, जिस आव्यूह में स्तंभ की संख्या एक हो उसे स्तंभ आव्यूह कहते हैं। तो ये तो हम प्रीवियस क्लास की बात की। अब इसमें देखिए फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लीजिए, ये सब अपने में कुछ नहीं है, बस यही तो है मैट्रिक्स, इसको आप समझ लेते हो, कुछ नहीं है, चैप्टर खत्म। अब देखिए एग्जाम्पल अपने मन से लीजिए, जिस मैट्रिक्स में, चलिए कोई मैट्रिक्स ले लेते हैं, ठीक है, कोई मैट्रिक्स ले लिया, में कॉलम की संख्या एक हो, कॉलम की संख्या कितना हो, एक हो, मतलब कॉलम कौन होता है, यही वाला होता है ना, ये वाला कॉलम होता है, ऐसे रहता है। ये तो हमारा क्या हो गया, ये हो गया रो, और ये जो होता है ये सीधका जो होता है लकीर वाला लाठी वाला, ये क्या कॉलम होता है। तो यहाँ पे कॉलम की संख्या एक हो, मतलब यहाँ पे कितना टू थ्री फाइव कुछ ले लिया, तो इसमें कॉलम की संख्या कितना है, कॉलम की संख्या कितना है, एक ही है ना, कॉलम कितना एक है। लेकिन रो की बात करें तो रो हमारा यहाँ पे बहुत सारा हो जाएगा, बहुत सारा हो जाएगा, R one R two R three. तो इसमें रो नहीं पूछा गया है क्योंकि यहाँ पे मैट्रिक्स क्या है, जिस मैट्रिक्स में रो कॉलम की संख्या, जिस मैट्रिक्स में कॉलम की संख्या एक हो, कॉलम की संख्या कितना हो, एक हो, तो उसे क्या कहते हैं, कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल दूसरा हम ले लेते हैं। ठीक है, सपोज वन टू थ्री फोर और इसे हम ले लेते हैं, कोई मैट्रिक्स ले लिया, इसमें रो देखा जाए तो बहुत सारा रो हो सकते हैं। ठीक है, इसमें रो बहुत सारा हो सकते हैं, लेकिन कॉलम जो है इसमें कॉलम कितना होगा, इसमें कॉलम वन होगा। ठीक है, इसमें कॉलम कितना होगा, वन होगा। तो जिस मैट्रिक्स में कॉलम की संख्या कितना हो, वन हो, एक हो, इससे जानते हो रो मैट्रिक्स कहते हैं। एक बार फिर से सुन लीजिए, एक बार फिर से सुन लीजिए, जिस जिस मैट्रिक्स में कॉलम की संख्या एक हो उसे कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। मतलब ये कि जहां भी आपको, जहां भी आपको ऐसे मैट्रिक्स दिखे, ऐसे मैट्रिक्स दिखे, जहां भी आपको टू थ्री सिक्स, जहां भी आपको ऐसे मैट्रिक्स दिखे, मतलब इस फॉर्म में मैट्रिक्स दिखे, तो समझ जाना कि ये कॉलम मैट्रिक्स है, जिसमें कॉलम की संख्या कितना हो, वन हो, बाकी रो कितने भी क्यों ना हो। समझ गए ना, कॉलम की संख्या वन हो तो उसे कॉलम मैट्रिक्स, अगर रो की संख्या वन हो तो उसे रो मैट्रिक्स कहते हैं। ठीक है, तो हो ही गया। जैसे फॉर एक एग्जाम्पल आपके एग्जाम में परीक्षा में आ जाए इस प्रकार से जीरो जीरो वन और यहाँ पे पूछेगा इतना में, ठीक है, तो ऑप्शन आपके पास रहेगा, ये कौन सा matrix है पूछेगा, ये कौन सा matrix है, और यहाँ पे रो matrix दे देगा, यहाँ पे कॉलम, यहाँ पे स्क्वायर और यहाँ पे नन, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, कॉलम matrix, ठीक है। इतना को कौन सा matrix कहते हैं, कॉलम matrix कहते हैं, ठीक। तो जिस matrix में कॉलम की संख्या एक हो उसे कॉलम matrix, और जिस matrix में रो की संख्या वन हो उसे रो matrix कहते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप रो matrix और कॉलम matrix अच्छे से समझ गए हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं तीसरा टॉपिक पे। तीसरा है स्क्वायर matrix, ठीक है, स्क्वायर matrix. तो आज की क्लास हम यहीं तक रहने देते हैं, नेक्स्ट क्लास में आएंगे स्क्वायर matrix, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में स्क्वायर matrix आएंगे और इसका लिंक जो है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप देख लीजिए, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप देख लीजिए स्क्वायर matrix. और बस इतना ही है। ये सब अगर आप पढ़ाई कर लेते हो तो आप खुद से ऑब्जेक्टिव बना लोगे सभी, ठीक है। और ये सभी के एग्जाम में आते हैं, ऐसा नहीं कि ये 12th mathematics में ही आते हैं, सभी के एग्जाम में आते हैं। 12th के बाद जितने भी जो भी जाते हैं सभी, और ये इससे आप पीछा नहीं छुड़ा सकते हैं, ठीक है। ये आपका बेसिक है। तो यही था हमारा रो matrix और कॉलम matrix. अब आएंगे स्क्वायर matrix, तो वो नेक्स्ट क्लास में आएंगे।